नमस्कार, मैं हूं शुभई और आप देख रहे हैं News4Nation. बात करेंगे bihar के लाल Ishan Kishan की। जी हां, उन्होंने अपने पहले ही डेब्यू मैच में bihar और साथ ही साथ अपने परिवार को गौरवान्वित किया है। अपने पहले डेब्यू मैच में हाफ सेंचुरी तो बनाई ही और साथ ही साथ मैन ऑफ द मैच का खिताब भी जीता। इतना ही नहीं, उनकी ही पारी की वजह से भारत की टी ट्वेंटी सीरीज में वापसी हुई है। ऐसे में उनकी मौसा जी, उनके रिश्तेदार हमारे साथ हैं, उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि Ishan Kishan की इस जीत को लेकर उनका क्या कुछ कहना है। तो आप Ishan Kishan के मौसा जी हैं और Ishan Kishan की हमेशा से ही क्रिकेट में दिलचस्पी रही है और पहली बार डेब्यू उन्होंने किया भारतीय क्रिकेट में और इतना बड़ा खिताब हासिल किया है, इस पर आपका क्या कहना है?
सबसे पहले तो आपके चैनल के माध्यम से उसको बधाई देना चाहता हूँ और bihar ही नहीं पूरे राष्ट्र को गौरवान्वित किया है। bihar के लिए बड़ा सुखद पल है और व्यक्तिगत मेरे लिए तो और भी बड़ा सुखद पल है कि जिस पल का इंतज़ार था वर्षों से, वह सपना सच हुआ है। मैं समझता हूँ कि ये नए युवाओं के लिए bihar एक प्रेरणा का स्रोत बनेगा और bihar में और सी प्रतिभाएं, बहुत प्रतिभाएं पड़ी हुई हैं। अगर प्रयास किया जाए तो ईशान के जैसे और लोग भी राष्ट्रीय या अंतर्राष्ट्रीय मैचों में अपना जलवा दिखा सकते हैं।
Ishan Kishan के बारे में हम सभी और हमारे दर्शक भी जानना चाहेंगे कि उनकी क्रिकेट की रुचि के बारे में कुछ बताइए।
मैं तो बहुत छोटे से ही उसको देख रहा हूँ। तो जब वो थ्री और फोर्थ क्लास में था, उस समय से ही जब वो बैट और बल्ला पकड़ नहीं सकता था, तब से ही वो उसको थामता था। और मैं बड़ा उसके पिताजी को भी सैल्यूट करता हूँ कि जो अपना पूरा टाइम मैं देखता था कि लगातार स्टेडियम में लेकर, चाहे गर्मी हो, जाड़ा हो, बरसात हो, वो वहाँ पे लेकर उसको पड़े रहते थे। उसकी रुचि देखती, कई बार उसके साथ बचपन में भी जब वो देहरादून या कहीं और जगह जाता था खेलने के लिए, तो मुझे भी एक आध बार जाने का मौका मिला है। उस समय भी लगता था कि इतनी सी छोटी सी उम्र में इतनी लगन है, तो अगर वो पढ़ाई भी कहीं करता होता था तो उसमें भी वो पेज पे बैट और बॉल यही सब बनाता रहता था। आज वो सपना सच हुआ है और हम सभी लोग खुश हैं और आनंदित
जी, और उनके आगे की ज़िंदगी के बारे में क्या कुछ कहेंगे? जिस तरीके से भारतीय क्रिकेट में उन्होंने पहला मुकाम हासिल किया है, उनको किस प्रकार आप शुभकामना देना चाहेंगे?
हैं। मेरा तो आशीर्वाद मेरे बेटे के समान है, तो मैं तो उसको बराबर उसका आशीर्वाद, मेरा, मेरा आशीर्वाद उसके ऊपर रहेगा।
और मैं चाहता हूँ कि अगर bihar का कोई लाल अगर नेशन के लिए नाम कमाता हो, देश के लिए नाम कमाता हो, तो इससे सौभाग्यशाली कोई और परिवार में हो नहीं सकता है बात। और bihar के लिए भी मैं कहता हूँ कि यह बड़ी गौरव का क्षण है कि अपने यहाँ का लाल आज देश में अपना नाम कर रहा है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपना नाम कर रहा है। यही मेरी शुभकामना है और यही मेरा आशीर्वाद।
जी। लेकिन अक्सर देखा गया है कि bihar के जो युवा हैं, खास करके क्रिकेट को लेकर उन्हें कोई अच्छा प्लेटफॉर्म नहीं मिलता है। मैदान की भी बात की जाए तो एक ही मैदान मोइनुल हक स्टेडियम ही बस है। तो ऐसे में Ishan Kishan को भी जाहिर सी बात है परेशानियों का सामना करना पड़ा होगा। तो आप bihar सरकार, क्योंकि आप एक पार्टी से भी जुड़े हुए हैं, राजनीति में भी आपकी अच्छी पकड़ है, तो कुछ ऐसी पहल आपके द्वारा की जाएगी कि युवाओं को आगे बढ़ाया जाए?
नहीं, ये तो कमी जो आप महसूस कर रहे हैं इसको मैं भी मानता हूँ कि थोड़ा बढ़ावा देने की ज़रूरत है। निश्चित तौर पर हम अपने आदरणीय नेता से, अपने मंत्री महोदय से बात करूँगा कि इसमें कुछ किया जा सकता है युवाओं को। चूँकि बचपन में तो ठीक है, लेकिन बाद में इसको कुछ कमी महसूस हुई तो झारखंड भी जाना पड़ा और वहाँ से खेलना पड़ा। सुविधाएँ अगर यहाँ मुहैया किया जाए तो कई ईशान अभी पड़े हुए हैं जिनको निकालना है, और यह सरकार की भी और हम सबों की नैतिक जिम्मेवारी है जिसको हम लोग प्रयास करेंगे कि बखूबी इसको दूर किया जाए।
तो जिस तरीके से Ishan Kishan की ये उपलब्धि हम सभी को गौरवान्वित कर रही है, लेकिन उनके फैंस, उनके फॉलोअर्स भी बहुत ज़्यादा हैं और उन सभी के मन में ये सवाल भी है कि आखिर Ishan Kishan की शादी कब होगी?
ये सवाल का जवाब शायद मैं तो नहीं दे पाऊँ, क्योंकि आजकल के लड़कों का शादी कब होगा, वो किससे करेगा, यह तो उसका निजी मामला है। जब भी होगा वो खुद अनाउंस करेगा, आप हम सबको शरीक हो जाएंगे, लोगों को पता चलेगा। अभी तो कुछ वैसा नहीं दिख रहा।
तो इस वक्त हमारे साथ पूर्व कार्यकारी अध्यक्ष हम के धीरेन्द्र कुमार मुन्ना जी थे और साथ ही साथ Ishan Kishan के ये मौसा जी भी हैं। इन्होंने ढेर सारी शुभकामनाएं Ishan Kishan को दी और क्योंकि ये राजनीति से जुड़े हुए हैं, ऐसे में इनका मानना है कि हम कुछ ऐसा ज़रूर करेंगे जिससे और भी ईशान जो क्रिकेट के प्रेमी हैं वो उभर कर सामने आए। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।